नमस्कार, संसर समाचार में आपका स्वागत है, मैं हूँ चंदर शेखर जोशी और आईए सबसे पहले बात करते हैं लोगसभा की महिला पहलवान विनेश फोगाट को ओलंपिक स्परधा से अयोग ठहराये जाने की गूँज बुद्वार को लोगसभा में भी सुनाई दी विपक्ष के कई सदस्यों ने इस विशय को उठाया और कहा कि प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी को हस्तक शेप करना चाहिए ताकि विनेश को न्याय मिल सके खेल मंत्री मनसुक मांडविया ने कहा कि प्रधान मंत्री मोदी ने विनेश फोगाट के ओलंपिक प्रतियोगिता से बाहर किये जाने के मामले में भारती ओलंपिक संग को जरूरी कारवाई के लिए कहा है मांडविया ने विनेश फोगाट के मामले में सदन में दिये बयान में कहा कि आई ओए की प्रमुक पीटी उशा पेरिस में ही है और प्रधान मंत्री ने उन से खुद बात की है मांडविया के अनुसार प्रधानमंत्री ने पीटी उशा को कहा है कि वो इस मामले में उचित कारवाई करें विनेश को महिलाओं की 50 किलो कुष्टी इस परधा के फाइनल से पहले वजयन अधिक पाये जाने के कारण बुधवार को ओलंपिक से अयोग के घोशित कर दिया गिया विनेश ने ओलंपिक फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारतिय महिला पहलुआन बनकर इतिहास रचा था सुबह तक उनका कम से कम रज़त पदक पक्का लग रहा था लेकिन अब वो बिना किसी पदक के लोटेंगी मांडविया ने कहा कि सरकार ने विनेश फोगाट को सभी प्रकार की खेल सुईधाएं एवं हर इस्तर पर प्रशिक्षन उपलब्ध कराए हैं उन्होंने कहा कि विनेश को पेरिस उलम्पिक के लिए सत्तर लाग पैंतालीस हजार साथ सो पिजहतर रूपिये की साहता दी गई है मंत्री के जवाब से असंतुष्टी जताते हुए विपक्षी सदस्यों ने सदन से वॉक आउट किया कॉंग्रेस सांसत शफी परंबिल ने महिला पहलवान विनेश पोगाट के ओलम्पिक इस परधा से अयोग के घोशित किये जाने का भी विशय उठाया और कहा कि सरकार के इस तर पर ये प्रियास होना चाहिए कि विनेश के साथ न्याय हो राष्टी ये लोगतांत्रिक पार्टी के हनुमान बेनिवाल ने कहा कि किसानों के लिए नियूंतम समर्थन मूल्य MSP को कानूनी गारंटी मिलनी चाहिए और किसानों के करज माफ किये जाए उन्होंने कहा कि विनेश भोगाट के मामले में प्रधान मंत्री को हस्तक्षेप करना चाहिए और सुनेश्चित किया जाना चाहिए कि विनेश खेल सकें आज़्याद समाजपार्टी के सांसच चंद्र शेखर आज़्याद और कुछ आन्य सदस्यों ने भी इस विशय को सदन में उठाया लोगसभा ने बुधवार को वित संख्यांक दो विधेयक 2024 को मंजूरी दे दी वित विधेयक पर चर्चा का जवाब देते हुए वितमंत्री निर्मला सीतरमन ने कहा कि करों में भारी विरिधी किये बिना सरकार सरली किरित का रधान व्यौस्था लेकर आई है और अनुपालन आसान किया है उन्होंने कहा कि मोधी सरकार के तहट बजट में विभिन कर प्रस्ताओं से मध्यम वर्ग को लाब हुआ वितमंत्री का कहना था कि 15 लाग रोपे की वार्शिकाय पर प्रभावी कर 2023 में घटा कर 10 प्रतिशत कर दिया गिया है और नई आयकर वियोस्ता के तहट इस साल भी इसे और कम किया गिया है सीता रमन ने विपक्ष पर पलटवार करते हुए कहा कि स्वास्ति बीमा पर माल एहुम सिवा कर GST की वियोस्ता लागू होने से पहले से कर लगता था और उन्हें इस बारे में अपनी पार्टी के शासन वाले राजी के वित्तमंत्रियों के समक्ष विरोतर्ज कराना चाहिए विपक्षी सदस्यों ने वित्तविद्ययक पर चर्चा में भाग लेते हुए स्वास्ति बीमा और जीवन बीमा के प्रीमियम पर लगने वाली 18 प्रतिशत की GST खत्म करने का आगरह किया था वित्तविद्ययक पर चर्चा का जवाब देते हुए सीतारमन ने कहा कि मेडिकल बीमा के प्रीमियम पर GST आने से पहले कर है ये नया विशय नहीं आया है पहले भी हर राजी में मेडिकल बीमा पर कर लगता था वित्तमंत्री ने कहा कि इस मामले पर विपक्ष दोहरा माप दंड अपना रहा है मंत्री के जवाब के बाद वित्तविद्ययक को ध्वनिमत से मंजोरी दी गई वित्य विद्यक पर मंगलवार को सदन में अधूरी रही चर्चा को बुधवार को आगे बढ़ाते हुए भारती जनिता पार्टी के सांसत जगदंबिका पाल ने कहा कि सरकार का प्रियास है कि करदाताओं पर कर का बोज कम हो उन्होंने कहा कि कराधान या करके ढाचे में पारदर्शिता हो सरकार ने ये सुनिश्शित करने की कोशिश की है पाल के अनुसार एंजल टेक्स का नतीजा था कि देश के छोटे और मध्यम कारुवार संकट में आ गए उन्होंने कहा कि एंजल टेक्स की व्योस्ता खत्म होने से युवा उद्यमियों को मदद मिलेगी भाजपा सांसद ने कहा कि नरेंद्र मोदी के प्रधान मंत्री बनने से पहले भारत की गिंती पांच चर मराती हुई अर्थ व्योस्ताओं में होती थी लेकिन अब देश शीर्ष पांच अर्थ व्योस्ताओं में शामिल हो गिया है उन्होंने कहा कि सरकार के कदमों के कारण देश आने वाले समय में दुनिया की नमबर एक अर्थ व्योस्ता बनेगा भाजपा के सांसाथ राजीव प्रताब रूडी ने कहा कि बजट बनाते वक्त सरकार को देश के अंदर उनी ही नहीं बलकि अंतराश्ट्री हल चलों योम घटना करमों को भी ध्यान में रखना पड़ता है क्योंकि दूसरे देशों में जारी गतिविदियों का भी अर्थ व्योस्ता पर असर पड़ता है चर्चा में भाग लेते हुए कॉंग्रेस सांसथ हमदुल्ला साइद ने कहा कि स्वास्ति बीमा और जीवन बीमा पर जीएस्टी लोगों की जेब पर बोज़ है सरकार को स्वास्ति बीमा और जीवन बीमा से जीएस्टी खत्म करनी चाहिए उन्होंने कहा कि व्यक्तिकत कर का कुल संग्रह कॉर्पोरेट कर से ज्यादा है उन्होंने कहा कि आयकर भरने वालों को रहत मिलनी चाहिए शिव सेना सांसत रवींद्र वाइकर ने कहा कि आज देश दुनिया का स्टार्ट अफ हब बन गया है और इसक शेत्र को रहाद देने के लिए सरकार ने एंजल टेक्स को खत्म करने की गोशना की है त्रिणमूल कॉंग्रेस सांसत कल्यान बेनर जी ने बुद्वार को कहा कि इस बात में कोई संधे नहीं है कि देश दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती अर्थ व्योसता है लेकिन इसका लाब भारत की गरीब जनता को नहीं मिल रहा बेनर जी ने ये भी कहा कि इसमें असंगठित अक्षेत्र के बारे में और विरोजगारी के संकट को समाप्त करने के बारे में कोई स्पष्ट उलेक नहीं है और इस समस्या का कोई स्थाई समाधान निकालना अत्यनत आवश्यक है त्रिन्मूल सदस्य ने कहा कि वित्विधियक में असंगठित अक्षेत्र के बारे में कुछ नहीं कहा गिया है जबकि भारत के कामगारों में बयानबे प्रतिशत असंगठित अक्षेत्र में काम करते हैं वित्व विध्यक पर चर्चा में भाग लेते हुए द्रमुक के कलानिधी वीरा मासी ने भी विरोजगारी को कम करने के मोर्चे पर केंद्र सरकार को पूरी तरह विफल बताया उन्होंने कहा कि देश में सूक्षम, मद्यम, एवं लगू उद्यम, MSME, ख्षेत्र खुद को बचाई रखने के लिए संगर्ष कर रहा है और हजारों उद्यम बंध हो गए हैं वीरा सामी ने कहा कि एक समझ के अनुसार देश में कर संगरह में प्रत्यक्षकर की हिस्सेदारी 60 प्रतिशत और अप्रत्यक्षकर की 40 प्रतिशत अपेक्षित होती है उन्होंने कहा कि अप्रत्यक्षकर में GST के रूप में गरीब लोग भी योगदान कर रहे हैं और ये प्रत्यक्षकर से अधिक हो गया है कॉंग्रेस की आरसुधा ने चर्चा में भाग लेते हुए दावा किया कि केंद्र सरकार समग्र शिक्षा अभियान के तहट तमिल्नाडू में स्कूली शिक्षा के लिए देय अपने हिस्से के धन का आवंटन नहीं कर रही कई अन्यसदसियों ने भी चर्चा में भाग लिया और आएए अब आपको लिए चलता है राज्यसभा की ओर राज्यसभा में आज सदन के नेता जगत प्रकाश नड़ा ने कहा कि केंद्र सरकार समिधान और इसकी प्रस्तावना की रक्षा के लिए प्रतिबद्ध है और इनका संग्रक्षन हर कीमत पर किया जाएगा सदन में विपक्ष के नेता मलिकारजुन खडगे द्वारा शूनिकाल में NCRT की पार्ठी पुस्तकों से समिधान की प्रस्तावना को हटाए जाने का मुद्धा उठाए जाने पर उन्होंने ये बात कही खडगे ने कहा कि पुस्तकों के पार्ठी क्रम में भी बदलाव किया जा रहा है उन्होंने सरकार से इस निर्णई को वापस लेने और सदन में इस बारे में इस पश्टी करण देने के मांग की नेता सदन नड़ा ने कहा कि कॉंग्रेस एक जिम्यदार पार्टी है लेकिन इस बात से उसकी बुद्धी मता तथा नियत पर बहुत बड़ा प्रश्ण चिन्ने लगा है उन्होंने कहा कि नेता सदन को बिना प्रमानित सुरोत के इस तरह की बात नहीं रखने चाहिए उन्होंने कहा कि सम्विधान की प्रस्तावना के साथ छेड़ चाल का सवाल ही नहीं उड़ता सरकार इसके प्रति वचन बद्ध है उन्होंने कहा कि मोधी सरकार ने ही इस देश में सम्विधान दिवस मनाने का निर्ण लिया है उन्होंने कहा कि सम्विधान का अपमान 25 जून 1975 को उस समय हुआ था जब देश में आपातकाल लागू किया गया था बाद में शिक्षा मंतरी धर्मेंद्र प्रधान ने सपष्ट किया कि अभी साथ कक्षाओं की NCRT की पुस्तके आई है और इन में से सम्विधान की प्रस्तावना को हटाया नहीं गया है उन्होंने कहा कि इन पुस्तकों में प्रस्तावना के साथ साथ मौलिक अधिकारों और मौलिक करतब्यों को भी प्रकाशित किया गया है कॉंग्रेस के शक्ति सिंग गोहिल ने जर्मनी में बाल देखभाल केंदर में रह रही भारतिय बालिका अरीहा जैन का मामला उठाया और सरकार से इसमें हस्तक्षेप की मांग की उन्होंने कहा कि अरिहा जेन नौ मा की थी तब से जर्मनी सरकार ने उसे बलपूरवक बाल देखभाल केंदर में रखा हुआ है उन्होंने कहा कि तीन वर्ष हो गए है ये बालिका जर्मनी के बाल देखभाल केंदर में अभी भी है संयुक्त राष्ट के एक समझोते के अनुसार फ्रतेक व्यक्ति को अपने धर्म, परंपरा और संस्किर्ति का पालन करने का अधिकार है लेकिन इस बालिका को जैन संस्किर्ति से दूर किया जा रहा है बालिका को मानसाहार कराय जा रहा है उन्होंने कहा कि केंदर सरकार को अपनी और से हस्तक्षेब करते हुए इस बालिका को भारत लाना चाहिए उन्होंने कहा कि उसे जर्मनी में भी किसी गुजराती परिवार के संग्रक्षण में रखा जा सकता है सलक परिवानियों राजमार्क मंतरी नितिन गटकरी ने प्रश्नकाल के दोरान सदन को बताया कि राष्ट्रिय राजधानी दिल्ली और आसपास के क्षेत्रों में प्रदुशन का कारण बनने वाली पराली से जैव, बिटुमेन, बायो सीएंजी, बायो गैस और हवाई इधन बनाय जा रहा है। उन्होंने कहा कि सरकार की नितियों और नई योजनाओं से देश का किसान अब केवल अन दाता नहीं है, उर्जा दाता भी है, और केवल उर्जा दाता ही नहीं, बिटुमेन दाता भी है, और केवल बिटुमेन दाता ही नहीं, हवाई इधन दाता भी उन्होंने कहा कि धान की फसल के बाद बचने वाली एक टन पराली से 30 प्रतिशत जैव बिटुमेन, 350 किलो बायो गैस और 350 किलो बायो चाप बनाई जा रही है उन्होंने कहा कि इस बिटुमेन का इस्तिमाल सडक निर्माड में किया जा रहा है देश में 90 प्रतिशत सडकों के निर्माण में अभी 88 लाग टन जैव बिटुमेन का इस्तिमाल किया जाता है और अगले वर्ष तक ये 100 लाग टन पहुंचने की संभावना है उन्होंने कहा कि अभी 50 प्रतिशत बिटुमेन का आयात किया जा रहा है जिस पर 25 से 30 हजार करोड रुपे की लाग टाती है उन्होंने कहा कि अभी देश में पराली से बायो सी एनजी भी बनाई जा रही है देश भर में इस तरह की 450 प्रयोजनाय हैं जिन में ये कारी किया जा रहा है और इन में से अधिकतर पंजाब, हरियाना और उत्तर प्रदेश में हैं देश में पराली से प्रतिवर्ष एक लाख लीटर इथनोल बनाया जा रहा है उन्होंने कहा कि पराली से जैव हवाई इंधन मनाने की क्षमता को बढ़ाया जा रहा है और अगले पांच वर्षों में जैव हवाई इंधन की मातरा 20 प्रतिशत तक पहुंच जाएगी उन्होंने कहा कि ये सरकार की नीतियों का ही नतीज़ा है कि प्रदूशन के लिए जिमेदार पराली से मिलने वाले बायो चाप का इस्तिमाल जैव उर्वरक के रूप में किया जा सकता है और इससे किसानों की उपज बढ़ेगी इसके अलावा किसानों को एक टन पराली के लिए धाई हजार रुपिय भी दिये जाएंगे उन्होंने कहा कि इस से जीवाश्म इधन के आयात पर खर्च होने वाले सोलह लाग करोड रुपे के आर्थिक बोज में भी कमी आएगी उत्राखंड में चारधाम पर्योजना के सो किलोमीटर के प्राकृतिक रूप से समयधन शील अक्षेत्र में सड़क की चोड़ाई कम रखने की मांग से जुड़े सवाल पर उन्होंने कहा कि इस पर्योजना का अभी 150 किलोमीटर काम बाकी है उन्होंने कहा कि ये सामरिक रूप से बहुत महतुपूर्ण निर्ण है क्योंकि ये सड़क चीन सीमा तक जाएगी और इसके महत्व और इस रास्ते से ले जाई जाने वाली भारी भरकम मशिनरी को देखते हुए इसे परियाप्त चोड़ा रखने की जरूरत है उन्होंने कहा कि उसक्षेत्र में भाविश्य में भूस्खलन होने के आशंकाओं को ध्यान में रखकर मजबूत निर्मान किया जाएगा उन्होंने आश्वासन दिया कि परियोजना के लिए पेड़ नहीं काटे जाएंगे उन्होंने कहा कि सरकार इसे बनाते समय राश्ट्री अहित और परियावरण की रक्षा का पूरा ध्यान रखेगी एक अन्य सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि राजमारगों के निर्मान के लिए स्विक्रित राशी की कोई सीमा नहीं है लेकिन राज्य सरकारों को प्रस्ताव के साथ परियावरण और भूमी अधिगरहन जैसी सभी मंजूरियों के पत्र भी भेजने होंगे राज्य सभा में आज विनियोग संख्यांक 2 विधेएक 2024 और जमुकश्मीर विनियोग संख्यांक 3 विधेएक 2024 पर चर्चा शुरू हुई कॉंग्रेस के दिगविजय सिंग ने चर्चा शुरू करते हुए कहा कि सरकार की नीतियों से सामाजिक और आर्थिक समानता बढ़ी है गरीब अधिक गरीब और अमीर अधिक अमीर हुआ है उन्होंने कहा कि देश के संसाधन पर पहला हक सबसे उपेक्षित और संसाधन विहींद लोगों का होता है जबकि यहां इस्तिती इसके उलट है तिर्मूल कॉंग्रेस के डेरेक उब्राइन ने स्वास्ति बीमा पर 18% GST को आपस लेने के मांग की उन्होंने कहा कि इसके लिए 350 संसदों ने पत्र लिखा है उन्होंने पश्चि मंगाल के साथ भेदभाव किये जाने का आरोप लगाते हुए कहा कि मन्रेगा सहित अधिकांग्श केंद्रिय योजनाओं के तहट दी जाने वाली राशी के बारे में 2021 से श्वेत पत्र लाया जाना चाहिए चर्चा की दौरान विपक्ष के नेता मलिकारजुन खडगे ने कुछ कहना चाहा लेकिन उनके द्वारा विशह इसपष्ट नहीं किये जाने पर सभापती ने उन्हें बोलने की अनुमती नहीं दी जिससे विपक्ष के सदस्य सदन में नारेबाजी करने लगे और बाद में उन्होंने कुछ देर के लिए सदन से वहिर गमन किया YSR कॉंग्रेस के V.E.V.J.S.I. Reddy ने कहा कि मध्यमोर्ग पर कराधान पर विचार किये जाने की जरूरत है उन्होंने कहा कि सरकार को पेंशन कर मुक्त करने और वरिष्ठ नागरिकों के लिए कर रिटर्न दाखिल करने को सरल बनाने पर विचार करना चाहिए उन्होंने किर्शी उपकरणों पर G.E.S.T. की दर कम किये जाने की भी मांग की भारतीय जन्ता पार्टी के भूनेश्वर कलिता ने कहा कि ये सरकार सबका साथ सबका विकास की परिकल्पना पर काम कर रही है समाज के सभी वर्गों और अर्थव्योस्ता के सभी कारकों का ध्यान रखा गिया है सरकार का पूरा ध्यान गरीबों, युवाओं, किसान और महिलाओं पर है अन्ना द्रमुक के एम थंबी दुरई ने तमिलनाडू में लंबे त्रेल पर योजनाओं और कच्चा तीवू द्वीब को लेकर श्री लंका के साथ चल रहे विवाद का मुद्दा उठाया उन्होंने कहा कि इस दुरीब में तमिलनाडू के मचवारों को परिशान किया जा रहा है त्रिनमूल कॉंग्रेस के जवाहर सरकार ने कहा कि केंद्र पशिमंगाल सरकार की 34,000 करोड रुपे की राशी का भुकतान नहीं कर रहा है भाजपा के अरुन सिंग ने कहा कि मोदी सरकार के शासन में गरीब, किसान और धाचागस सुईधाओं के लिए खजाना खुला हुआ है और इनके लिए बड़ी राशी खर्च की जा रही है विविन वैश्विक सुचकांकों का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि भारत का इस्थान इनमें कई गुना बढ़ गिया है राश्ट्रवादी कॉंग्रेस पार्टी की फौजिया खान ने कहा कि हर व्यक्ति अपनी आमदनी का करीब 40% हिस्सा कर के रूप में देता है उन्होंने कहा कि इतना कर लेने के बावजूद सरकार की ओर से दी जा रही स्वास्तिय और शिक्षक शेत्र की सुईधाएं बधाल है आरेक्षन का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि सभी वर्ग आरेक्षन माग रहे हैं जिससे कटुता और तनाव बढ़ रहा है उन्होंने जातिगत जनगरना कराने और आरेक्षन की सीमा बढ़ाये जाने की मांगी बाजपा के घंशामतिवारी ने कहा कि सकल घरिलू उत्पात के बढ़ने के बावजूद सरकार ने महंगाई पर काबू कर रखा है और ये एक बड़ी उपलब दिये उन्होंने कहा कि अभी दुनिया में सबसे कम महंगाई भारत में है देश में व्यावसाय की सुगमता बढ़ने का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि कोरोना काल में भी देश में तेरह प्रतिशत प्रत्यक्ष विदेशी निवेश हुआ था आमादमी पार्टी के रागव चड़ा ने कहा कि कर नीती को लेकर सरकार में भयानक असमंजस है सरकार को वित्तिय समावेशन बढ़ाने और बीमा को प्रोसाहन देना चाहिए उन्होंने बहुस्तरी अकरप्रनाली पर भी चिंता व्यक्त की बीजू जनितादल की सुल्ता देव ने कहा कि ये कुरसी बचाव बजट है ओडिशा के लोगों को डबल इंजन सरकार में डबल घाटा हुआ है उन्होंने कहा कि ओडिशा प्राकृतिक आपदावला राज्जी है इसलिए उसे विशेश पैकेस देना चाहिए उन्होंने कहा कि आदिवासी समाज के हित में पोला वरम परियोजना बंद करनी चाहिए राश्टिय जनितादल के मनोज कुमार ज्जा ने कहा कि देश में 10 प्रतिशत लोगों के पास 80 प्रतिशत संपत्ती है उन्होंने कहा कि छोटी जोट का किसान और मजदूर सरकार की प्रत्मिक्ता में होना चाहिए और सरकार को आर्थिक समाज जन की ओर बढ़ना चाहिए इससे बेरोजगारी की चुनोती से निपटने में मदद मिलेगी कॉंग्रेस के शक्ति सिंग गोहिल ने कहा कि सरकार को किर्शी को प्रत्मिक्ता में रखना होगा किर्शी और किर्शी आदानों पर GST लगाई जा रही है जबकि प्लैटिनम पर GST घटाई जा रही है उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर भारत की जान है और सरकार को राजी के लोगों का भरोसा जीतना होगा तो संसर समाचार में फिलाल इतना ही आप बने रहिए डीडी न्यूज के साथ नमस्कार दो सोचे देश, दस हजार से ज्यादा एथलीट, पतीस खेल, सोलह दिन, लक्ष एक गोल्ड मेडल, सो से ज्यादा भारती खिलाडी में दिखा रहे हैं दम पारिस ओलम्पिक से जुड़ी, हर ख़बर सीधे, ग्राउंड जीरो से भारत के चैंपियन्स एड पारिस ओलम्पिक, रोजाना सुबह 10 बजी, सर्फ डीडी न्यूस पर धरती करे पुकार, जल दा रहा है के वल डीडी नेशनल पर साइबर वोर्ल्ड में कितने सुरक्षित हैं आप ओनलाइन फ्रॉड, हैकिंग, वारस अटेक से कैसे बच सकते हैं आप टेक्नोलोजी के साथ सेफ रहने का भी है चैलेंज आप मुसाबधान करने के लिए ला रहे है कारिक्रम, साइबर एलर्ड, 17 गसी, हर शनिवार, रात 9 बजे दिन भर की भाग दोड में, जब जूट जाएं जरूरी खबरें जब आप हो जल्दी में और जाननी हो हर खबर जब फटफट अंदाज में देखनी हो आपको तेज खबर जब केवल आदे घंटे में जानना हो देश दुनिया का हाथ तब देखिए खबरों का हाई स्पीड शोग पार्थिक जगत की सुर्खियां आम आदमी के लिए क्या है माइनिक शेहर बाजार और दूसरे फाइनिशियल मार्केट्स के तमाम अपडेट्स कारूबार जगत की बड़ी खबरों का सटीक और सरल विसलेशन देखिए एकानोमी टुडे डीडी नीज पर नमस्कार डीडी नीज में आपका स्वागत है मैं हूँ चंदर शेखर जोशी और आईए सबसे पहले आपको दिखाते हैं इस वक्त की हैडलाइन्स विनेश से मेडल की आस लगाए देशवासियों को निराशा लगी हाथ पाइनल मुकाबले से पहले निर्धारित पचास किलो से अधिक पाया गया सौ ग्राम वजन फोगाट को दिया गया अयोग्य करार प्रदान मंत्री ने विनेश को बताया चैंपियनों में चैंपियन कहा निराश होने की नहीं है जरूरत आयोसी अध्यक्ष पीटी उशा से बात कर हर संभव मदद करने के दिया निर्धेश केंद्रिय खेल मंत्री ने मामले को लेकर संसद में दीजान करी बांगलादेश में गुरुवार को हो सकता है अंतरिम सरकार का गठन तीन चार दिन में शान्ती हो सकती है बहाल अलप संख्यक हिंदूओं के खिलाफ हिंसा पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आधित्यनात का बयान कहा सनातनियों को एक जुठ होने की है जरूरत बजट एलान पर हुआ संशोधन वित्तमंत्री ने 13 जुलाई 2024 से पहले खरीदी गई प्रॉपर्टी बेचने पर बिना इंडेक्सेशन के 12.5 फिसदी और इंडेक्सेशन के साथ 20 फिसदी टेक्स का दिया विकल वक्फ बोर्ड संशोधन विल हो सकता है गुरुवार को लोगसभा में पेश कानून 1950 के सेक्शन 40 को हटाए जाने की संभावना किसी भी संपत्ति को वक्फ घोशित करने का अधिकार हो सीमित केंद्रिय पोर्टल और डेटाबेस के जरीए पंजी करन के तरीके होंगे सुभ्यवस्थे और श्रीलंका ने भारत को 30 वंडे में 110 रनों से हराया श्रिंखला दो शोन्य से की अपने नाम श्रीलंका के 248 रन के मुकाबले भारतीय टीम 138 रनों पर हुई धेर भारत में 27 साल बाद श्रीलंका के खिलाप वंडे सिरीज गवाई और आईए अब खबरों को विस्तार से देखते हैं पेरिस ओलंपिक में भारत के खेल प्रेमियों को उस समय बड़ा जटका लगा जब 50 किलोग्राम महिला कुष्टी इवेंट से विनेश फोगाट को अयोग्य घोशित कर दिया गया फोगाट का मुकाबला सायुक्तराजी अमेरिका की सारा एन हिल्डे ब्रांट से स्वान पदक के लिए होना था विनेश फोगाट को उबरवेट के चलते डिस्क्वालिफाई कर दिया गया पैरिस से मंगलवार को संसनी उभरी और पूरे भारत में चा गए मैट पर विनेश ने जापान की विश्व चैंपियन और टोक्यो ओलम्पिक की गोल्ड मेडलिस यूई सुसाकी को जब आखरी 20 सेकंड में बठकनी दी तो पूरा देश जोम उठा ये पहला मौका था जब सुसाकी को किसी अंतराश्टी पहलवान ने मात दी थी इस बड़े उलट पेर के बाद संसनी भैलना लाज़मी था कौटर फानल में मुकाबला यूकरेन की ओकसाना लिवाच के साथ था विनेश के सामने वो भी टिक ना सकी विनेश ने यूकरेन की पहलवान को साथ पास्ट से शिकस दे कर सेमी फानल का टिकट कटाया सेमी फानल की जंग में विनेश ने क्यूबा की लोपेज गुजमान को पास्चून से हराया पहली बार कोई भारती महिला पहलवान उलम्पिक के फानल में पहुची विनेश फानल खेलने वाली भारत की तीसरी पहलवान बनती 2012 में सुशील कुमार और 2020 में रवी दैया ही फानल में जगा बना पाए थे ऐसे में पूरा देश गोल्ड पक्का मान रहा था और विनेश के फानल मुकाबले का इंतजार भी कर रहा था लेकिन बुद्धवार दुपहर 12.30 बजे के करीब पैरिस से एक खबर आई और पूरे देश में मायूसी छा गई 50 किलो ग्राम बर्ग में फानल मुकाबले से पहले विनेश के वजन की जाच हुई और उनका वजन 100 ग्राम अधिक यानी 50 किलो 100 ग्राम पाया गया उलम्पिक नियम के मुताबिक उन्हें आयोग्य करार दिया गया पूरा देश स्थब्द रह गया गोल्ड पक्का मानकर उमीद लगाए देशवातियों का सपना बड़ी ही प्रिहरमी के साथ तूड़ किया अयोगिता की वज़ा से विनेश किसी भी पदक की हगदार नहीं रही पैरिस से मुकेश शुगला की रिपोर्ट टीडिनेयोज रेसलर विनेश फोगाट के अयोग्य घोशित होने से पूरे देश में निराशा का महौल है महज 100 ग्राम वज़ा नधिक होने के कारण उलम्पिक जान समिती ने उन्हें अयोग्य घोशित कर दिया प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने इंडियन उलम्पिक संग की अध्यक्ष पीटी उशा से फोन पर बात की और इसके विकल्प पर चर्चा की पैरिस से विनेश के अयोग्य होने के सूचना आने के बाद प्रधान मंत्री ने पूरी घटना की फोरण जानकारी ली उन्होंने सोचल मीडिया पर एक पोस्ट में साजा किया जिसमें भारत की बेटी को धहरे रखने के लिए कहा प्रधान मंत्री ने लिखा कि इस दुख के व्यक्त कर पाने के लिए शब्द उनके पास नहीं है साथ ही उन्होंने लिखा कि विनेश चैंपियन है और देश को उन पर गर्व है प्रधान मंत्री ने ततकाल इंडियन ओलंपिक संग की अध्यक्ष पीटी उशा से बात की और पूरे मामले में अपील से लेकर हर संभव मदद करने के निर्देश दिये पीटी उशा ने कहा कि संग हर बात का ध्यान रख रहा है वही खेल मंत्री डॉक्टर मंसुक मांडविया ने संसत के दोनों सदनों में बयान दिया उन्होंने बताया कि विनेश फोगाट की अयुगिता पर भारतिय उलम्पिक संग ने अंतराष्टिय कुष्टी संग के समक्ष कड़ा विरूध दर्श कराया है जबकि भारतिय उलम्पिक संग ने आंतराष्टि कुष्टी संग से कड़ा विरूध भी दर्श किया है जबकि भारतिय कुष्टी संग ने फाइनल मैस से पहले अयुगिता के मुद्दे को दुर्भा के पुण बताया है वहीं भारतिय उलम्पिक दल के चीफ मेडिकल आफिसर डॉक्टर दिन्शा पादरीवाला ने कहा कि विनेश ने तीन बाउट मंगलवार को लगतार लड़ी थी उसके बाद कुछ खाया और थोड़ा पानी पिया और उनका वजन बढ़ गया हर संभव प्रयास के बाद ही 50 किलो तक उनका वजन नहीं हो पाया जो कि दुर्भाग्य पून रहा हमारी BTI इतिहास रचने जा रही थी और यह गोल्ड लाती यह 100% गोल्ड की दावेदार थी और भारत में इक इतिहास रच देती लेकिन इसको दुर्भाग्य कहा जाएगा Vinesh had three bouts and hence to prevent any dehydration some amount of water had to be given we found that her post participation weight was increased more than normal and over the night we went ahead with the weight cut procedure however in the morning we found that despite all of our efforts her weight was 100 grams over her 50 kilogram weight category and hence she was disqualified विनेश से देश के 140 करोड देशवासियों की उम्मीदे जुड़ गई थी जब पेरिश से अयोगेता की खबर आई तो सभी हैरान रह गए राश्टपती से लेकर राजसभा लोगसभा आदश और नेता प्रतिपक्ष से लेकर देश की तमाम दिगज हस्तियों के बयानों में एक टीस दिखाई थी लेकिन सभी ने भारत की बेटी का होसला बढ़ाया और एक स्वर में पूरे देश ने अपनी धाकड़ बेटी का साथ लिया विनेश को भले ही मेडल ना मिला हो लेकिन वो देश के लिए चैंपियन बेटी है फैरिस से मुकेश शुक्रा के साथ ब्यूरो रिपूर्ट डिरी न्यूज वहीं ओलम्पिक में विनेश फोगाट के अयोग ये ठहराए जाने पर उनके ताउ महावीर फोगाट ने भी इस मामले पर चिंता जताई है मैं तो बाबाप मेरे को तो दुख है लेकि सारे देश को दुख है जिसने पूरी आसमी थी जो गोर्ट में लिखिया और वो जी जाकर के जो ने तो हो गया तो सारे देश को दुख है चीज़ के जो दुख है जो जो ओप जनकी तो दॉख जो खिल ला गे जो कुशतिके जो बहर जो जो वह चैसला लेंगे इसके वारे तो ना कोई सरकार कर से तथा है जो बठे जो पुश्ति लडा रहे है और अच्छु को देश बारतिय महिला पहलवान विनेश फोगाट को भले ही पेरिस ओलम्पिक्स से डिस्क्वालिफाई कर दिया गया हो लेकिन केंद्र सरकार इस मुश्किल घडी में विनेश फोगाट के साथ खड़ी है इतना ही नहीं केंद्र सरकार ने ओलम्पिक की तयारियों को लेकर भी विनेश फोगाट की भरपूर मदद की है विनेश फोगाट के लिए Special Personal Trainer नियुक्त किया गया हंगरी के एक्सपर्ट कोच विलेर अकोस और फिजियो को अश्वनी पाटिल को उनके लिए नियुक्त किया गया स्टेंथ एंड कंडिशनिंग एक्सपर्ट इस्पारिंग पार्टनर लगाए गए विनेश फोगाट को इस्पेन के ग्रेंड प्रिक्स में भाग लेने के लिए वित्ती एसाहता दी गई साथी 3 जुलाई से 13 जुलाई तक मैडरिड में इंटरनेशनल ट्रेनिंग कैम्प में शामिल होने के लिए अतिरिक्त मदद दी गई इसके लावब फ्रांस के बुलोन सुमेर में फ्री ओलंपिक ट्रेनिंग के लिए अतिरिक्त मदद दी गई हंगरी के बुड़ा पेस्ट मायुजित इंटरनेशनल कुष्टी संग की सेकंड सिरीज में स्पेशल स्टाप के लिए आर्थिक मदद दी गई इसके लावब विनेश को स्ट्रेंथ एंड कंडिशनिंग कोच रखने के लिए मदद दी गई 13 जुलाई से 16 जुलाई तक हंगरी में चौथी रैंकिंग सीरीज के दोरान भी उन्हें मदद दी गई बेल मिकेन बुलगारिया में ट्रेंनिंग के लिए भी उन्हें आर्थिक साहिता प्रदान की गई रिहेब के लिए उन्हें कुछ उपकरण खरीदने थे उसके लिए भी सरकार ने उनकी मदद की कुल मिलाकर टार्गेट उलम्पिक पोडियम स्कीम के तहट उन्हें 53,35,746 रुपए और A.C.T.C. के तहट 17,10,029 रुपए के आर्थिक मदद दी गई जो कुल मिलाकर 70,45,775 रुपए हुए वहीं इससे पहले ठोकिय उलम्पिक के लिए विनेश पोगाट की तैयारियों पर 1,66,000,000 रुपए से अधिक की वित्तिय सहायता प्रदान की गई थी लोगसभा ने आज वित्विधियक 2024 को मंजूरी दे दी है वित्त विधियक में कराधान और सरकारी खर्च से जुड़े अलग-अलग प्रस्ताव शामिल है वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा पेश किये गए कई आधिकारिक संशोधनों को स्विकार करने और विपक्ष द्वारा प्रस्तावित संशोधनों को खारिज करने के बाद वित्त विधियक को लोगसभा में पारित किया गया वित्त विधियक के लोगसभा सिफास होने के साथ ही सरकार का बजट से जुड़ा संसदिय कारिय पूरा हो गया इस से पहले लोकसभा ने वित्तिय वर्ष के बजट में विभिन्द मंत्रालेंग और विभागों के लिए प्रस्तावित अनुदानों की मांगो एवं उन से संबंधित विनियोग विधियक को गिलोटिन के माध्यम से मंधूरी दी थी लोगसभा में वित्तमंत्री निर्मला सितरमन ने वित्त विध्यक पर जवाब देते हुए कहा कि घर बेचने पर पुराने कर प्रावधान के विकल्प के लिए जो संशोधन लाया गिया है वो समय के हिसाब से लाया गिया है वित्तमंत्री निर्मला सितरमन ने कहा है कि पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों पर विपक्ष राजनिती कर रहा है हुगी हुगी है नवगे विवादेश डीजल but I would like to highlight that in November 21 and May 22 13 rupees per litre was reduced on petrol and 16 rupees per litre was reduced on diesel both the times put together and while petrol and diesel prices were cut by 2 rupees per litre across the country even in March 2024 वित्त मंत्री निर्मला सितारमन ने कहा कि हेल्थ जीवन बीमा पर टेक्स GST आने से पहले से ही थी लेकिन विपक्ष इस पर सवाल उठा रहा है Medical Insurance के उपर GST आने से पहले से हर स्टेट में Pre-GST टेक्स लगता था ये नायाब शेय आज नहीं आया है और GST पैदा होने के बाद नहीं आया हर स्टेट में ता पहले आज आकर इदर पर अदश्री करने वाले हर एक से मैं पूछ रही हूँ आपके स्टेट में पहले बात किये क्या उसको हटाओ नहीं किये दोनों सदनों में विधाई कामकाज हुआ कथित तोर पर NCRT की किताब से समीधान की प्रस्तावना हटाए जाने के मुद्दे को विपक्ष ने उठाया सत्तापक्ष ने कहा कि विपक्ष भ्रामक मुद्दे को उठा रहा है किताबों से प्रस्तावना नहीं हटाई गई है और नहीं कोई प्रावधान है मौजूदा सत्र में संसत के दोनों सदनों में जम कर कामकाज देखने को मिल रहा है राजसभा में बुधवार को नेता विपक्ष मल्लिकारजुन खडगे ने NCE-RT की किताबों से कथित तोर पर सम्विधान की प्रस्तावना हटाए जाने का मुद्दा उठाया इस दोरान सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच तकरार भी देखने को मिली प्रेटर्निटी और इनके वैल्यूस को दर्शाता है नेता सदन जेपी नडड़ा ने पलटवार करते हुए कहा कि कॉंग्रेस पार्टी के नेता को कोई भी बात उठाने से पहले उसके सोर्स का ध्यान रखना चाहिए कि वो जानकारी कहां से मिली देखने में, सुनने में और पढ़ने में नहीं कि सोर्स से आया है उस सोर्स को रखना चाहिए और सोर्स सभापती जी कभी भी अकवार की कतरने नहीं होती है सोर्स औरिजिनल टेक्सबुक होता है प्रियامبل के साथ छेड़ छाड़ करने का सवाल ही नहीं उठता सदन के बाहर संसत भवन परिसर में केंद्रिय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने भी कहा कि नेता विपक्ष ने शू निकाल के दौरान जो बात कही है वो तत्यों से परे है पाठ्य पुस्तक छटवी क्लास की आज चुकी है सारे किताबों में संबीधान की प्रियांबल fundamental duties, fundamental rights, national anthem सारे विश्यों को पिछले दिनों में जितने किताबों में रहते थे उसे ज़्यादा किताबों में रखा गया है कॉंगरेस पार्टी अपने हतास के कारण जिनोंने संबीधान को सबसे ज़्यादा तोड़ने का, मोरोडने का, नीचा दिखाने का काम किया है ये जूट और ब्रामती फिलाने की काम पे लगे है वहीं लोकसभा और राजसभा में प्रश्णकाल के दोरान कई एहम सवालों के उत्तर भी संबंधित मंत्रियों की तरफ से दिये गए दस साल पहले मात्र 311 करोड रुपे का इंवेस्टमेंट होता था चतिसगर स्टेट के लिए वो आज प्रदानमंत्रिशी नरेंदर मोदी जी 6,922 करोड याने 22 होना ज़्यादा इंवेस्टमेंट आज दे रहे हैं पहले मात्र 6,5 किलोमेटर साल में पूरे साल में आज 100 किलोमेटर पर येर याने पहले से 15 गुना ज़्यादा काम हो रहा है उधर राजसभा में दोपहरबाद विनियोग विध्यक और जम्मू कश्मीर विनियोग विध्यक पर चर्चा शुरू की गई चर्चा में सत्तापक्ष और विपक्ष के सदस्यों ने हिस्सा लिया नई दिल्ली से राजेश राज के साथ शैलिंद्र मिश्र की रिपोर्ट डीडी नियूज वक्ष बोर्ड में सुधार के लिए मोधी सरकार संसद में एककरित वक्ष प्रबंधन सशक्तिकरण दक्षिता और विकास अधिनियम नाम से बिल लाने जा रही है आईए जानते हैं क्या वक्ष कानून संशोधन बिल के प्रावधान है नए अधिनियम में वक्ष की संपत्ति को केंद्री करित पोर्टल पर रेजिस्टर करना अनिवारी होगा इसके साथ महिलाओं और बोहरा समाज के अधिकारों को सुरक्षित करने का भी प्रस्ताव है खास बात ये है कि वक्ष संपत्ति विरासत में महिलाओं को ऐसी संपत्ति के उत्रादिकार के अधिकार से वन्चित नहीं करने का भी प्रस्ताव किया गिया है इसके जरिये मुस्लिम महिलाओं के सशक्ति करन को बल देने की योजना है नए कानून में वक्फ की संपतियों का सर्वे भी किया जाएगा नए प्रावधान के तहट केंद्रिय वक्फ परिशद और राज्य वक्फ बोर्ड मुसलिम महिलाओं और गैर मुसलमानों का प्रतिनिधित्व भी बोर्ड में सुनश्चित करेंगे सचर कमेटी ने अपनी सिफारिश में बोर्ड से जुड़ी संपतियों के साथ साथ उनके राजस्व की मैपिंग की बात कही थी सचर कमेटी ने बोर्ड के पास देश में रेलवे और डिफेंस के बाद सबसे अधिक जमीन है लेकिन इसके मुकाबले आने वाला राजस सो काफी कम है ये कहा था बोर्ड में मुस्लिम समुदायों के बीच शिया, सुन्नी, बोहरा, आगाखानी और अन्य पिछड़े वर्गों का प्रतिनिधित्त होगा नए विधियक में प्रावधान है कि बोर्ड अब ये तै करने का एक मात्र प्राधिकारी नहीं होगा कि कोई संपत्ती, वास्ताव में वक्फ संपत्ती है या नहीं विदियक में वक्प के गतिविधियों पर बेहतर नियंत्रण के लिए एक केंद्रिय पोर्टल के माध्यम से खातों को दाखिल करने का प्रावधान करने का भी प्रस्ता हो है बाजपा की राजिसभा सांसर राधा मोहंदा सग्रवाल ने वक्प बोर्ड पर निशाना साथ ते हुए उसे देश की सबसे बड़ी समयधानिक भू माफिया सस्ता बताया साथी उन्होंने वक्प पर इनक्रोच्मेंट का आरोब भी लगाया इस देश की सबसे बड़ी संवैधानिक भू माफिया कंपनी है इस देश के अंदर तक्रीबन नो लाख अठावन हजार संपतियों पर जिसका कुल एरिया तक्रीबन देश के साथ मुस्लिमों को भी पीछे ले जाने का आरोप लगाया उन्होंने कहा कि वक्फ बोर्ड में संशोधन करके कॉंग्रेस ने वक्फ की संपत्ति की सुरक्षा नहीं की थी बलकि अपने चाहने वालों को अनुचित लाप पहुचाया था उन्होंने कहा कि वक्फ बोर्ड में अब होने वाला संशोधन वक्फ के लिए ज काटा और मेन इस्टीम से काटने का कॉंगरेस को फाइदा यह हुआ कि वोट बैंक बने रहे वक बोड को बजाए इसके के उनकी जो प्रोपर्टी है जो संपती है उसका शरक्षन होता उससे अथा पावर दे करके उन्हें खुश किया और अपने चहेतों को अपने करीबी लो को यह प्रुसकार के तौर से दिया और उन्होंने उसका मिस्यूज किया देश के यह श्वी प्रधार मंतरी श्रीन अन्मोदी जी एक ऐसे ऐसे नेता है इस देश के कि जो सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास को आगे बढ़ा रहे हैं वक बोर्ड में शंशोधन के सा विकारी और वक्फ बोर्ड हरियाना में लंबे समय तक काम कर चुके हनीफ कुरेशी ने भी वक्फ बोर्ड में सुधार की जरूरत बताई है मुझे लगता है कि identification of the property, use of that property and management of that property इसके लिए जो procedural changes किये जा रहे हैं उनकी काफी समय से मुझे लगता जरूरत थी और यह सब हमारी जम्मेदारी है कि जितने भी हमारे चाहे revenue department के लोग हैं वो सब मिलके और इन मामलों को समझे और अच्छी administration वक्फ की हो जिससे कि वक्फ बहुत लोगों के भलाई के काम कर सकता है बहुत education के लिए काम कर सकता है, health के लिए काम कर सकता है, social sector में काम कर सकता है तो इन सब चीजों पर ध्यान अगर हम देंगे, तो एक social movement की तरह वक्फ act के द्वारा जो निकली हुई provisions हैं उनसे मुझे लगता है यह सब बहुत empower होने वाली है उत्तर प्रदेश के बिजनौर के बुर्हानुद्दीन पुर गाउं में इस्तितेक मदरसे में एक इशोरी के साथ जबरन छेड़ चाड़ी का मामला सामने आया है मदरसे के चात्रावास में कई साल से रह रहे ही 14 वर्षी पीड़ी चात्रा ने मदरसे के संचालक मौलवी के बेटे पर छेड़ खानी का आरूप लगाया है पुलिस ने मामले का संग्यान लेते हुए आरूपी के खिलाब पॉक्सो एक्टसाइज संगीन धाराओं में एक हेस दर्ज कर लिया है हलाकि मामला सामने आने के बाद से मदरसे का संचालक और उसका आरूपी बेटा फरार चल रहा है घटना के बाद पीडी चात्रा के अलावा मदरसे में रह रही आन्य चात्राओं के परिजन भी उन्हें वापस घर ले जा रहे है ताना चेतर कोत्वाली के ग्राम बुरहान अदिनपुर में एक मदरसा संचालेत है इस मदरसे में अध्यन करने वाली एक बालिका दोना ताने पर बस्ते दागर तारीक दी गई है कि मदरसे के एक विवक उस्मान दारौस के साथ शेचाड़ की गई है इस संबंद में अभियो पंजिगत किया गया है और विधानी काड़वई की गया है नागर विमानन सुरक्षा बीरो 5 से 11 अगस्त तक विमानन सुरक्षा संस्कृती सब्ताह मना रहा है केंद्री ग्रह मंत्री अमिशाह ने नागर विमानन सुरक्षा बीरो को इसके लिए शुपकामनाय दी है ग्रह मंत्री अमिशाह ने एक्स पर एक पोस्ट में लिखा कि ये उत्सव एक बेहतर और सुरक्षित समाज के निर्माण के लिए भारत की प्रतिवधता का प्रमाण है उन्होंने लिखा कि वो हवाई अड़ों और हवाई शेत्र की सुरक्षा में अनुकरणिय कारी के लिए ब्यूरो की सरहना करते हैं साथ ही उन्होंने लिखा कि ये सब्ता विमानन सुरक्षा में निरंतर, सतरकता और उतकरिष्टता को प्रेरित करें केंद्रिय कोईला और खान मंत्राले ने साल 2022-2023 में उच्छ खनन मानकों के तहट प्रदर्शन करने वाली खनन कमपनियों को फाइव स्टार रेटिंग से सम्मानित किया राजधानी दिल्ली में एक विशेश समारों में केंद्रिय कोईला और खान मंत्री जी किशन रेड़ी और कोईला और खान राज्य मंत्री सतीश चंद्र दूबे ने सामाजिक, आर्थिक और परियावरणिय कल्यान पर फ्रतिकूल प्रभाव डाले बिना बेहतर खननकारी करन वाली 68 कंपनियों को प्रशस्ति पत्र और स्मिर्ति चिन प्रदान किया खान मंत्राले के अधिनस्त कार्याले भारतिय खान ब्यूरो आई बीएम के माध्यम से खनिज संग्रक्षन और विकास नियम 2017 के नियम 35 के प्रावधानों के अनुसार स्टार रेटिंग लागू की ज कंपनियों को सेवन स्टार रेटिंग दी जाए केंद्रिय कोईला और खान मंत्री जी किशन रिडी ने कहा कि भारत को पांच ट्रिलियन के अर्थवियोस्ता बनाने में खान मंत्राले का विशेश योगदान है और आने वाले वर्षों में इससे संगठित अक्षेत्र में र आज भारत में एक आर्गनेज़िट सेक्टार में माइन एंड कोल मिनिस्टी दे रहे हैं आर्गनेज़िट सेक्टार में सबसे ज़्यादा एंप्लाइमेंट मिलता है इसलिए आने वाले दिन में इस एंप्लाइमेंट को और बढ़ावा देना चाहिए और देश को एक शक् इजी विश्व विद्याले में इंडिया थिंक काउंसिल की ओर से कुम्भ को लेकर सेमिनार का आयोचिन किया गया। इस अउसर पर केंद्रिय संस्कृति मंत्राले की संयुक्त सचिव मुगधा सिना ने कुम्भ जैसे भव्यधार्मिक कारिक्रम से जुड़े अपने अनुभावों को साजा किया। कारिक्रम में वर्ष 2019 में प्रियाग राज और 2021 में हरिद्वार में हुए कुम्भ को लेकर चर्चा की गई। इंडिया थिंग काउंसिल के डारेक्टर वसंस्तापक सौरभ पांडे ने बताये कि 2025 में होने वाले महा कुम्भ से पहले उत्तर प्रदेश सरकार और केंद्रिय पर्यटन यों संस्कृति मंत्राले की ओर से 25 राजियों में सेमिनार आयुजित की जा रही है। सेमिनार में लोगों को आमंत्रित करने के साथ ही कुम्भ कुले कर लोगों में चली आ रही भांतियों को दूर करना है। सेमिनार में कुम्भ को लेकर लोगों में चली आ रही भांतियों को दूर करना है। दोजार पच्छिस में जन्वरी में से नया जो है इस बार का कुम्भ आयुजित हो रहा है जिसकी कड़ी में आज यहां एक वरक्शाप आयुजित हुई है। इसमें कुम्भ के बारे में जो है एक डिसकॉशन भी है और लोगों को जानकारी भी दी गई है। उसमें लगबग 5200 करोड रुपए से ज़्यादा डारेक्ली प्रोजेक्स पर और 2000 करोड यानि 7500 करोड के आसपास केवल इंफरस्ट्रक्चर पे खर्च हो रहा है। और कुम्भ में इस बार 45 करोड से ज़्यादा लोग आएंगे। जारखंड आई कोड ने रांची में खुली जग़ों में गोवंच मांस की बिक्री पर रोक लगाने के लिए सक्त कारवाई करने का आदेश दिया है। कोड ने SSP से पुछा कि जारखंड गोजाती पशुवध निशेद अधिनियम 2005 के तहट रांची में क्या कारवाई की गई है। रांची सहित राजी में कई स्थानों पर मीट शॉप के बाहर कटे हुए बकरे और मुर्गियों को खुले में प्रदर्शित किये जाने के खिलाब जन ही तियाची का दायर की गई थी। इस पर कोट ने मौखिक तोर पर कहा कि अगर शहर में खुली जगहों पर ये कारुबार हो रहा है तो अत्यन्त दुर्भा के जनक है। कोट ने ये भी कहा कि आदेश के बाद भी चिकन यों मीट दुकान संचालक काले शीशे का प्रयोग नहीं कर रहे हैं। कई मीट दुकान हैं बिना लाइसेंस के चल रही हैं उन पर एक्शन लिया जाए। रेल मंत्राले ने आने वाले समय के लिए रेलवे की अत्याधुनिक सुईधाओं और सेवाओं से लैस करने के इरादे के साथ कवच 4.0 के लिए तयारी शुरू कर दी है। कवच 4.0 को लेकर 17 जुलाई को RDSO ने इसे सुविक्रित कर दिया है। 10,000 लोकोमोटिव पर कवच लगाने का फैसला किया गया है बहुत कम समय में ये भारतिय रेल की बड़ी काम्याभी है 4.0 कवच देश की सारी परिस्तितियों को कवर करेगा मुंबई से दिल्ली और दिल्ली से कोलकाता मार्च तक पूरा करने का लक्षे है वहीं मुंबई से चन्नाई और चन्नाई से कोलकाता को अभी स्विकृति प्रदान की गई है लगभग 9,000 किलोमीटर कवच की स्विकृति हो गई है जो रेल गाडियां अब बन कर आएंगी उसमें कवच लगकर ही आएगा अब तक कवच की जो टेस्टिंग हुई है उसमें सौफी सदिये सफल रहा है नैशनल बोर्ड और इग्जामिनेशन इन मेडिकल साइंसेस ने आगामी नीट पीजी 2024 परिक्षा के पेपर लीग को लेकर चल रही खबरों को जूटा और भ्रामक करार दिया है NBEMS के मताबिक कुछ लोग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म टेलिग्राम के जरिए उमीदवारों को पैसों के बतले प्रशन उपलब्द कराने के फरजी दावे कर रहे हैं जिसके बाद इन लोगं के खिलाब पुलिस में शिकायत भी दर्च करा दी गई है साथी National Board of Examination in Medical Sciences ने बताया कि नीट पीजी 2024 के प्रशन पत्र अभी तयार नहीं किये गए है NBEMS ने इन जूटे दावों का खंडन करते हुए आविदकों को भी सावधान रहने की सला दी है उसके एक बयान में कहा गिया है कि आविदक ऐसे तत्तों के बहकावे में ना आए जो आगामी नीट पीजी 2024 के प्रशनों तक पहुँच का दावा करके उन्हें बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे है NBEMS ने प्रशन पत्र उपलब्ध कराने का जूटा दावा करने के मामले में अभिहर्थियों को शिकायत दर्ज कराने की भी बात कही है राष्ट्रपती दुरौपदी मुर्मु अपने तीन देशों की यात्रा के दूसरे चरण में बुद्वार को न्यूजिलेंड की राचधानी आखलेंड पहुची आखलेंड आगमन पर राष्ट्रपती मुर्मु का स्वागत किर्शी व्यापार और वानिकी मंत्री टॉट मैकले न्यूजिलेंड में भारत की उच्चा युक्त नीता भूशन ने किया राष्ट्रपती दुरौपती मुर्मु कल वेलिंग्टन की यात्रा करेंगी जहां वो न्यूजिलेंड के गवर्नर जनरल डेम सिंडी की रोग प्रधान मंत्री क्रिस्टोफर लक्सन और उप्रधान मंत्री विस्टन पीटर्स से मुलाकात करेंगी नेपाल में नुआ कोड जिले के शिवपूरी लाके में एक हेलिकॉप्टर दुर्घटना गरस्त हो गया इस्थानिया मीडिया की रिपोर्ट के अनुसार हेलिकॉप्टर काटमंडू से रवाना हुआ था और सया फ्रुवेंसी जा रहा था इस दुर्घटना में पाइलट समेथ कुल पाँच लोगों की मौत हो गई जिन में से चार चीनी नागरिक थे अभी तक दुर्घटना के कारणों का पता नहीं चल सका है कुछ हपते पहले ही नेपाल में हुए एक अन्य विमान दुर्घटना में 18 लोगों की मौत हो गई थी बांगला देश में गुरुवार को अंतरिम सरकार का गठन होने की पूरी उमीद है इस बीज भारत के कई नेताओं और संस्ताओं ने हिंदू अलप संख्यों को पर हो रहे अत्याचार हिंसा की भरसना की है वहीं भारती अभी मानन कमपनियों ने धाका की हवाई से वाएं बहाल कर दी है बंगलादेश में हिंसा और उथल पुथल के बीच पधानमंती शेख हसीना के इस्तिफ़े के बाद अंतरिम सरकार के गठन का इंतजार है हलाकि ये तैय किया गया है कि नोबेल पुरुषकार विजेता मुहमद यूनुस नई सरकार का नेतुरत करेंगे यूनुस पेरिस से ढखा के लिए रवाना हो गए हैं यूनुस ने अपने एक लिखित बयान में च्छात्रों से शांती बनाए रखने की अपील की है उन्होंने देश को चिताउनी देते हुए कहा है कि हिंसा का रास्ता विना आश्की वोर्ड ले जाएगा हाँ मैं अपने घर वापस जाने और यहाँ देखने के लिए उस्सुखों की वहाँ क्या हो रहा है और इससे बाहर निकलने के लिए हम खुद को तयार करेंगे इस भी सेना प्रमुक ने कहा है कि एस्तिती में तेजी से सुधार हो रहा है और तीन से चार दिन में सामान होने की उमीद है उन्होंने कहा कि पुलीस बल को बहाल करने के लिए काम किया जा रहा है सेना प्रमुख ने कहा कि अंतरीम सरकार गुरुवार देरात तक शपत ले सकती है वहीं मंगलवार को रिया हुई मुख्वी पक्षी नेता खालिजाजया ने लोगों को संबोधित किया उनकी पार्टी बी एनपी ने तीन महीने के भीतर चुनाओ कराने की माकी है विरोज पदेशनों और व्यापक हिंसा के काराल बंद हुई कपला फैक्टरियां बुधवार को फिर से खुल गई वहीं सुरक्षा आशंकाओं के मदनेजर पुलीस कर्मियों के हरताल पर चले जाने के बाद शात्र ढाका की सडकों पर ट्रैफिक की व्यास्ता सभालती हुए दिखाई दे रहे हैं इस बीच से युक्तराश्ट ने बंगलादेश हिंसा की स्वतंत निश्पक्ष और पारदर्शी जाच की अपील की है बंगलादेश हिंसा के सभी क्रित्तियों की पूर्ण, स्वतंत्र, निश्पक्ष और पारदर्शी जाच की अवशक्ता है इन हिंसा घटाओं में कई जिलों में विशेश रूप से अलपसंक्यकों के घरों और मंदिरों को निशाना बनाय गया सुरक्षाबलों की गैर मौजूद्गी में सोमार से हिंदुों पर हमले बढ़ गए हैं बंगलादेश में अलपसंक्यकों को पर हमले को लेकर भारा समेथ दुनिया भर के संगट्नों ने चिंता जताई है उत्तरप्रदेश की मुखमंत्री योगी आदित नास ने भी अलपसंक्यकों पर हमले पर चिंता व्यक्त की मंतिर तोड़े जारे हैं चुन-चुन करके हिंदों को निशाना बनाया जारा है हम इध्यास के उन परतों को ढूड़ने का प्रियास महीं कर रहे हैं प्रकार की दुर्भाज्यपूर इस्तिती क्यों वहां पर पैदा हुई है सनातन धरोपार आने वाले संकट के लिए फिर से एक जुट होकर के कारे के जाने की आउसकता है उदर राजनितिक आइस्तिता के बीच धाका में भारती उच्चायो का रत है और भारती राजनिक और अधिकारी धाका में बने भी हैं हाला कि कुछ कमचारी और उनके परिवार मंगलवार के सुबा लोट आए हैं इस सियाई धाका के सभी हेल्प लाइने काम कर रही है किसी आपात इस्तिती के लिए बंगलादेश में भारती उच्चायोग हेल्प लाइन नंबर पर संपर्क कर सकते हैं इस बीच एर इंडिया सहीद भारत की अधिकांशता एयर लाइन्स ने धाका के अपनी सेवाएं बहाल कर दी हैं ब्योरो रिपोर्ट डीडी न्यूज तो इस बॉलिटिन में फिलाल इतना ही नमस्कार